Hello friend, I am doctor Harshad Raval, MD homeopaths, और मेरी चैनल में आपका स्वागत है। मित्रों, आज का वीडियो में हम आपको बताएंगे, ऐसे तो ये रोग लाख में ऐसे एक व्यक्ति को होता है, पर कई बार ये रोग इतना डेंजरस स्थिति में पहुंच जाता है कि दर्दी को लाइफ एंड डेथ का सवाल आ जाता है। तो ये रोग के बारे में हम आज डिस्कस करेंगे, जिसका नाम है फुट gangrene. तो ये gangrene क्या है, इसका क्या साइन एंड symptoms है, क्या कॉज है, किनके कितने प्रकार के ये जो गैंग्रीन्स हमारा body में डेवलप्ड होता है, किन लोगों को ये रिस्क फैक्टर होता है और इसके कैसे तरह उनको डायग्नोसिस किया जाता है, और आधुनिक साइंस जो, जो gangrene होता है, पार्शियल gangrene या सेकेंडरी gangrene होता है तो कैसे तरह ट्रीटमेंट करता है, इसके लिए आप कौन से प्रकार के आपको लाइफ में मैनेजमेंट करना चाहिए, और कौन से होम्योपैथिक मेडिसिन के जो प्राइमरी स्टेज में जो gangrene होता है, ये बिना एम्प्यूटेशन, बिना जो ऑर्गन को body में से रिमूव किए बिना ये जो ऑर्गन को ठीक करता है, रीएस्टैब्लिश करता है और दर्दी को फिर से उनको नॉर्मल लाइफ जीने की जो, जो दवा है, ये इसमें अमोघ औषधि है। तो इसके बारे में हम आप डिस्कस करेंगे। मित्रों, ये, ये जो जरा सब्जेक्ट लंबा है तो मैंने उनको तीन पार्ट में डिवाइड किया है। तो आप शुरुआत से लेके तीन जो part one, part two and part three है, आप देखोगे तो आपको ये जो gangrene का कैसे होता है, कैसे तरह कॉम्प्लिकेशंस होता है और इसका कैसे उसका symptoms है और कैसे ट्रीटमेंट है और होम्योपैथिक का रोल क्या है, ये आप इसमें समझ सकते हैं। तो मित्रों, सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि gangrene क्या है। ऐसे हमारा जो शरीर है ये लाखों कोषों और कोशिकाओं के बना हुआ है। इसको चलाने के लिए हम जो भी खुराक खाते हैं, ये चयापचन की क्रिया के अंत में हमारा शरीर में जो सांसोश्वास की क्रिया के स्वरूप जो हमारा शरीर में ऑक्सीजन सारा शरीर में प्रसरण पाता है, जैसे हमारा डिस्टल एंड है, दूर के अंगों में जो ऑक्सीजन जाता है और हम जो खुराक खाता है ये नरिशमेंट जाता है, ऐसे तरह हमारा जो कोष है ये लिविंग रहता है और हमारा जीविका में ये एंटिसिपेट करता है और हम हमारा जो लाइफ निर्माण करता है। पर कई केसों में ये जो डिस्टल एंड होता है, जैसे हमारा जो फिंगर होता है हाथ, ये हमारा शरीर से दूर है, इसलिए डिस्टल एंड है। ऐसे हमारा पग है, पग की जो जो अंगुलिका है, ग्रेट टो है, स्मॉल फिंगर्स है, ये ये अवे है, दूर है। तो इसमें कई कारणों सर इसमें ऑक्सीजन या फूड नरिशमेंट नहीं मिल पाता है। <clears throat> तो इसके जरिए दर्दी को <clears throat> ये अंग ड्राई हो जाता है, कई बार ये डिस्कलरेशन भी हो जाता है और धीरे धीरे ये अंग में जो सेंसेशन है ये बढ़ जाता है, कई बार सेंसेशन कम हो जाता है, कई बार नमनेस फील करता है दर्दी, कई बार दर्दी को बर्निंग पेन होता है, कई बार <clears throat> दर्दी को कूलनेस फीलिंग होता है, डिस्कलरेशन होता है, ब्लैकिश हो जाता है, ब्लूइश हो जाता है, डल पड़ जाता है। और इसमें नॉर्मल हेल्थ जो फूट के होते हैं और उनका जो सेल के बीच में एक लाइन होता है कि हमको देख सकते हैं हमारे आंख से कि भी ये जो अंग है ये धीरे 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 खराब हो रहा है और ये हमारे अंगों को डैमेज करता है। इनको हम gangrene बोलते हैं। Gangrene मीन्स डेड हो जाना सेल्स को। इसका कई कारण है। तो सबसे पहले जो कारण है इसमें जो मोटा मोटी कारण है, एक तो डायबिटीज़ है, सेकंड थिंग इन्फेक्शन है। कई बार हमको डीप इन्फेक्शन लग जाता है और कुदरती ये हीलिंग नहीं होता है, कोई मेडिसिनल से हीलिंग नहीं होता है और ये डैमेज हो जाता है। कई बार वेदर भी, जो वेदर होता है ये भी कई बार इसके जरिए भी हमारा जो डिस्टल एंग होता है ये शनाइल हो जाता है, डिजनरेटिव हो जाता है और डेड हो जाता है। कई बार जो जो लोग ठंडा प्रदेश में रहते हैं, जैसे हमारे जवान लोग होते हैं, ये बहुत ठंडा प्रदेश में बहुत हाई एटीट्यूड में रहते हैं, तो कई बार जो अंगुली का इसमें फोर्स बाइट हो जाता है, ठंडक से जो अंगुली होता है ये डल पड़ जाता है, नीले पड़ जाता है, जो उसकी प्रॉपर ट्रीटमेंट इमीडिएट नहीं लिया जाता है तो इसमें फोर्स बाइट gangrene होने का संभावना रहती है। कई बार ट्रोमा लग जाता है, डीप सीटेड कई ट्रोमा लग जाता है नर्व सिस्टम में और हमारा इम्यूनिटी कम हो जाता है, कम होने के कारण ये हीलिंग नहीं हो पाता है, तो ये धीरे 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 हमारी नस सड़ जाती है। वहीं के एरिया में जो ब्लड सर्कुलेशन और ऑक्सीजन नहीं मिल पाता है तो ये जो सेल होता है ये डेड हो जाता है। तो ये उसका मेनली तीन कारण इसमें है। किन लोगों को ये रिस्क फैक्टर ज़्यादा होता है, जो is a gangrene is a very dangerous और लाखों में से एक दो व्यक्ति को भी होता है, बट जो लोग हाई ग्रेड, जिन लोगों को शुगर डायबिटीज़ लॉन्ग टर्म से हो और अनकंट्रोलेबल हो, दर्दी कंट्रोल नहीं कर पाता है, तो उनको ये ये फूट gangrene होने का चांसेस रहता है। इसके हम लास्ट में हम आपको फूट gangrene अल्सर क्या है, फूट अल्सर, डायबिटिक्स, ये आपको बताएंगे।
तो सबसे पहले डायबिटीज़ दर्दियों को ये फुट gangrene होने का संभावना रहती है। सेकंड थिंग आर्टेरियोस्क्लेरोसिस, जिनको आर्टरी का कोई तकलीफ होता है उनको भी प्रॉब्लम हो जाता है। थर्ड थिंग, जिन लोगों को रेन रेन डिजीज़ होता है, राउंड डिजीज़ के मतलब जो आर्टरी पतली हो जाती है, शॉर्टनिंग हो जाती है, वहीं हमारा डिस्टल एंड में प्रॉपर ब्लड सर्कुलेशन नहीं कर पाता है, तो इसके ज़रिए भी हो सकता है। कई बार पेरिफेरल वास्कुलर डिजीज़ के कारण कई बार हमारे अंगों में जो एम्बोलिज्म या फैट एम्बोलिज्म होने के कारण जो दूसरे अंगों में ऑक्सीजन नहीं सप्लाई होता है, तो कई कई कारणों सर यही पेरिफेरल वास्कुलर डिजीज़ में भी कई बार हमने देखा गया है, तो gangrene होने का जो भी संभावना रहती है। जो लोग चेन स्मोकर होते हैं, स्मोक करते हैं, अल्कोहल लेते हैं, उनका ओबेसिटी ज़्यादा है, उनका जो लाइफस्टाइल है सीडेंटरी लाइफस्टाइल है, लैक ऑफ एक्सरसाइज है, तो इनके ज़रिए भी इन लोगों को भी ये रिस्क फैक्टर रहता है कि उन लोगों को भी ये जो gangrene डेवलप होने के चांसेस रहता है। फोर्स बाइट, जो हमने आगे भी बताया, जो लोग ठंडा प्रदेश में रहते हैं, काम करते हैं, बर्फ़ के नीचे काम करते हैं ज़्यादातर, तो कई बार फोर्स बाइट हो जाता है और उसको एक्यूट गैंग्रीनस कंडीशन भी होता है। कई बार उनको एम्प्यूटेशन के ज़रिए अंग को कट करके उनको ऐसी तरह ट्रीटमेंट दिया जाता है कि जैसे दूसरे अंगों में ये डिजनरेशन नहीं होए। कई बार हमारा ऑटो इम्यून डिजीज़ की वजह से भी हमको ये रिस्क फैक्टर होने का चांसेस रहता है। तो मित्रों, इसका कितना प्रकार के हैं, तो जनरली जो एक gangrene होता है मेनली तो चार प्रकार है, कई बार छह प्रकार में भी बांटा गया है, पर सबसे पहले जो gangrene है dry gangrene. Dry gangrene particularly who are the diabetes patient होते हैं, कई बार आर्टरियोस्क्लेरोसिस आर्टरी का प्रॉब्लम की वजह से होता है, और कई बार ऑक्सीजन प्रॉपर जो डिस्टल एंड में नहीं पहुंचता है, तो कई बार हमारा जो डिस्टल एंड होता है, जैसे पक्की जो हमारा फिंगर ग्रेट टो है, अंगूठा है और उसकी जो अंगुली में है, इसमें कलर डिस्कलरेशन चेंजेस आता है, दर्दी को नमनेस आता है, कूलिंग फील होता है, नीडल लाइक सेंसेशंस होता है, प्रिकलिंग साइड सेंसेशन होता है, दर्दी को कई बार बर्निंग सेंसेशन होता है। तो ये ड्राई में ऐसा पाया गया है। कई बार हाई जिन लोगों को शुगर रहता है तो उनका कॉम्प्लिकेशन में भी ये ड्राई gangrene होने का संभावना रहता है। सेकंड नंबर का वेट gangrene, तो ये वेट gangrene क्या है, तो जिन लोगों को जो अंगों में इन्फ्लेमेशन हो जाए या ब्लिस्टर फॉर्म हो जाए या इसमें कोई बदबू आ जाए, तो ऐसे कंडीशन जब बर्न्स हो जाता है, बर्निंग्स हो जाता है, कई बार इन्फ्लेमेशंस हो जाता है और हीलिंग नहीं कर पाता है, और बर्न्स होने के कारण कई बार इसमें फोड़े पड़ जाता है, फोड़े फूट जाता है, तो इसमें वेट gangrene होने का संभावना रहती है।
बंस ये जो wet gangrene is a very dangerous. कई बार उनका जो एग्रेशन इतना ज़्यादा होता है तो ये बढ़ता रहता है और दर्दी को इमरजेंसी में कई बार तो एम्पुटेशन पैर से शरीर से उसको दूर करना पड़ता है। इसी तरह आधुनिक साइंस है, पर जो प्राइमरी स्टेज में आपको ये जो मालूम पड़ जाए कि भाई वो हीलिंग नहीं होता है तो आप होम्योपैथिक के कोई सीनियर होम्योपैथ के पास जाए और उनके अंडर में ही ट्रीटमेंट ले, क्योंकि ये जो रोग है ऐसे ऑर्डिनरी लोग ट्रीट नहीं कर पाते हैं, क्योंकि उसका ऑब्जर्वेशन, उसका क्योरिंग रेशियो और, और सेकंड प्रिस्क्रिप्शंस ये जो डिपेंड ऑन फिजिशियन एक्सपीरियंस पर डिपेंड करता है। तो ऐसे रोगों में आप सेल्फ ट्रीट नहीं करो, हम आपको जनरल दवा का नाम बताएंगे। पर जब भी आप ऐसे प्रकार के जो होते हैं तो आपके कोई नज़दीक के अच्छे होम्योपैथ हो, मास्टर MD Homeopath हो, इसके पास ही ट्रीटमेंट लेना चाहिए, क्योंकि कई बार आप खुद ट्रीट करो तो आप दर्दी के साथ और आ, कुछ अन्याय भी हो सकता है। मित्रों, थर्ड कारण जो है ये हमारा इंटरनल gangrene. कई बार हमारा इंटरनल gangrene में कुछ लगने के कारण कई बार जो इंटरनल ऑर्गन में डैमेज हो जाता है, तो कई बार सबसे पहले इन्फेक्शन भी हो जाता है। तो जैसे हमारा गोल ब्लेडर है, सेकंड थिंग मैकेनिकल कॉज जो होता है, जैसे एब्डोमिनल हर्निया है, लॉन्ग टर्म अनट्रीटेड रहता है तो कई बार इंटेस्टाइनल gangrene होने का संभावना रहती है। ऐसे तरह गोल ब्लेडर स्टोन भी होता है, तो इस स्टोन में भी कई बार स्ट्रैंगुलेशन होने का संभावना रहती है, तो इसमें भी गोल, गोल ब्लेडर में जो पर्टिकुलरली जो इंटरनल gangrene होने की संभावना रहती है। तो ये आप सोनोग्राफी या डॉक्टर की अंडर आप सुपरविजन में उनका डायग्नोसिस करके उनका एक ऐसी तरह आप उसका कॉज का अभ्यास कर सकते हैं। मित्रों, चौथा नंबर का जो कारण है गैसियस gangrene. कई बार हमारा शरीर में ऐसा गैस उत्पन्न हो जाता है, कई बार डीप सीटेड जो हमारा अंगों में कुछ लग गया है ये हीलिंग नहीं हो जाता है, लॉन्ग टर्म इंटरनल उसमें इन्फ्लेमेशन हो जाता है, सूजन आ जाता है और ये बाहर नहीं आ पाता है, तो ये अंदर ना अंदर बॉडी टिश्यू में गैसेस उत्पन्न करता है। कई बार लॉन्ग टर्म हमको क्रश या ट्रोमा लग गया हो और फेफड़े में कुछ लग गया हो, ऐसे तरह तो नॉर्मल हील हो जाता है, पर कई बार नहीं होता है तो ये गैसियस के कारण हमारा जो लंग्स में ऐसी तरह जो न्यूमोनिया ऐसे डेवलप्ड होता है और न्यूमोनिया के कारण भी हमारा शरीर में ये जो लंग्स gangrene होने का संभावना रहती है। कई बार हमारा इंटरनल ऑर्गन में भी, इंटेस्टाइन वॉल में भी कोई डैमेज होने के कारण भी और इसके ज़रिए भी हमारा जो, जो इंटेस्टाइन में भी जो गैसेस उत्पन्न होता है, तो कई बार ये पॉइजनस गैस के कारण भी इंटरनल गैसियस Gangrene होने का संभावना रहती है। कई बार फोर साइंस Gangrene कई बार पाया गया है। जो लोग जो जेनाइटल ऑर्गन है, जैसे तरह मेल से फीमेल में ये प्रॉब्लम ज़्यादा होता है, ये बहुत रेयर Gangrene होता है। तो कई बार जो ओल्ड एज के जो लेडीज़ होता है उसको जो गर्भाशय में अमुक प्रकार के जो गांठें होती है तो ये long term old age senile gangrene होने का भी संभावना रहता है। मित्रों, ये जो Gangrene का हमने प्रकार बताया, अभी Gangrene का क्या साइन एंड symptoms होता है, तो सबसे पहले तो Gangrene में दर्दी को pain होता है, डिस्कलरेशंस हो जाता है, नमनेस लगता है, बर्निंग सेंसेशन लगता है, दर्दी को डिस्कम्फर्ट लगता है, दर्दी को लो ग्रेड फीवर आ जाता है, लो ब्लड प्रेशर हो जाता है, एंग्जाइटी होता है, पाल्पिटेशन हो जाता है, शॉर्ट ब्रीदिंग हो जाता है, दर्दी को डिप्रेशन हो जाता है, एंग्जाइटी न्यूरोसिस होता है, दर्दी रेस्टलेसनेस हो जाता है, दर्दी को भूख नहीं लगता है, लॉस ऑफ वेट होता है और कांस्टेंट इरिटेशन जो पार्ट में होता है उनको डिस्कम्फर्ट फील होता है। ऐसे तरह साइन एंड symptoms होता है। मित्रों, यही वीडियो में हम आपको इसका जो Gangrene क्या है, इसका क्या कॉज है, इसका क्या साइन एंड सिम्टम है और कौन से प्रकार के जो Gangrene है, इसमें हमने आपने चर्चा किया। मेरा जो सेकंड वीडियो है इसमें उनका कैसे तरह डायग्नोसिस किया जाता है और, और फुट Gangrene क्या है इसके बारे में हम बताएंगे। और लास्ट वीडियो में हम आपको इसके कौन से प्रकार के आप योगा करना चाहिए और कौन से प्रकार के आप फूड लेना चाहिए, क्या डू एंड डोंट्स है, जनरल जो Gangrene होता है इनकी कौन सी दवा है एंड फुट Gangrene के लिए कौन सी दवा है और कौन सा प्रकार के होम्योपैथिक दवा है, जैसे फुट अल्सर में आप इसके आप ट्रीट कर सकते हैं। तो हम आगे जो हमारा सेकंड पार्ट और थर्ड पार्ट ज़रूर देखना, तो आपको Gangrene के लिए आपको जो भी आगे का जो वीडियो है आप एक्नॉलेज हो सकता है। मित्रों, मेरा ये वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।